बीवाना शाय, सादस असन मंटो, मैं आउंगों का ब्योपारी हूँ, लहू की शायरी मेरा काम है, चबन की बांदा हवाओ अपने दावन समेट लो, कि मेरे आतिशींगीत दबे हुए सीनों में एक तलातुम पर पकड़ने वाले हैं, ये बेबाक नखमादग की तरह उठा औ लुग गया, आवाज में कस्म की दिवान गीती, ना काबिले पयान, मेरे चुस्म के तपने अपनी मामाओं के साथ खेल कूद में महव थे, पास ही दो-तीन गवार बैठे वे थे, बाई तरफ नीम के दरफ्तों के नीचे, माली जमीन खोदने में मसरूफ था, मैं अभी इसी जी सूजू में ही था, कि वही दर्द में डूबी हुई आवाज फिर बुलंद हुई, मैं उन राशों का गीत गाता हूँ, जिनकी सर्दी दिसंबर मस्ताल देता है, मेरे सीने से निकली हुई आह वो लू है, जो जून के महीने में चलती है, मैं आहों का निशे से आरही है, मुझे मेरे क्लिकत सी तारी हो, मैं ऐसा महसूस करने लगा के सर्द और गर्म लहरे बयक वक्त मेरे जिसंबर लेपट रही है, इस ख्याल ने मुझे कुछी कदर खौजदा कर दिया, यह आवाज उस कुए से आरही है, जिसमें आज से कुछ साल पहले ला चीख फुका से भूंच रही है, मैं लर्ज गया, अपने कांदों को जोर से जटका दिया, और इसमझ से खौफ को दूर करते लिए मैं उठा और खूए का रुख किया, सारे बाह पर एक पुर असरार खामशी चाही हुई थी, मेरे कदमों के नीचे खुश्क पत्तों की सरस तरहाट सुखी हुई हड्डियों के तूटने की आवाज पैदा कर रही है, पोशिश के बावजूत में अपने दिल से वो नामालूम खौफ दूर ना कर सकता, जो उस आवाज ने पैदा कर दिया, हर कदम पर मुझे यही मालूम होता कि घास के बिस्तर पर बेशमार लाशे पड़ी हुई है, जिनकी बो सीधा हड़ियां मेरे पाओं के नीचे तूट रही है, यकाएक मेंने अपने कदम तेज किये और धड़कते वे दिल से उस चबूतर बाद बैठ गया, जो कुएं के एस्दगिर्द बना हुआ है, मेरे दिमाग में बार बार ही अजीब सा शेर पूंज रहा था, प्याहों का ब्योपारी है, लहू की शायरी मेरा काम है, कोई के करीब कोई मौजूद मा था, मेरे सामने छोटे फटक की साथ वाली दीवार पर गोलियों के निशान थे, जिन पर चौकों और जाली मंधी हुई थी, मैं निशानों को बीस्यों मरतबा अब वो दो निशान जो मेरे निगाहों के आयन मकाबिल थे, दो फूनी आखे मालूम हो रहे थे, जो दूर बहुत दूर किसी गहर मरही की इसको टिक-टिकी लगाये देख रही हैं, बिला एरादा मेरे निगाहें उन दो चश्म नुमा सुराखों पर जम कर रहे गी, मैं उ नोड़कर देखा, गुलाब की जाड़ियों से एक गलास कद आदमी सर चुकाई मेरी तरफ बढ़ रहा था, उसके दोनों हाथ उसके बड़े कोट की जेबों में ठुसे वे थे, चलते वे वो जेर अलब कुछ गुंबना रहा था, कुए के करीब पहुचकर वो ठिटका, औ गर्दर उठा कर मेरी तरफ देखते वे का, मैं पानी प्यूंगा, मैं फॉरण चबूतरे पर से उठा और पम का हैंदर से लाते वे उस अच्ड़मी से कहा, आईए, अच्छी तरह पानी पी चुकने के बाद उसने अपने कोट की मेरी आस्पी से मुह पोचा, और वापस च दोरे गायर मामूली तोर पर नुमाया थे, मैं खल्बी वार्दात का जाइजा लेती हुए मालूम हो रही है, मैं घबरा गया, आप ऐसे की इतना गया करें, कि सक्थ खौफनाक हैं, खौफनाक? नहीं, इन्हें हैबतनाक होना चाहिए, जबके मेरे राग के हर सुर में जिलाते हुए कहा, ये अलफाज उस शोर के मुशाबे थे जो बर्फ के धेले में तप्ती हुई सलाफ गुजारने से पैदा होता है, आप ये डरा रहे हैं, मैं ये कहने पर उस मर्दे अजीव के हलक से तैक हुआ नुमा शोर बुलंद हुआ, हाँ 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 ये सुनकर मेरे कदम डगमरा दे, मैं वाकई खूनी मुझेर पर खड़ाता, मुझे खावताता देखकर और फिर बोला, थर्राई हुई रगों से बहावा लहु कभी फना नहीं होता, इस खाक के जर्रे में मुझे सुर्थ मून तर्ड़कती नजर आ रहे हैं, आओ, तुम आओ, तुम इसे समझ नहीं सखोगे, ये बहुत मुझे समझ रहा था, वो गालेबन मुझे उस खूनी हाथसे की याद दिला रहा था, जो आज सोला साल पहले इसी बाग में हुआ था, उस हाथसे के वक्त मेरी उमद तक्रीब पास साल की थी, इसलिए मेरे दिमाग में जिसके बहुत धुनले नुकूश बाकी थे, लेकिन मुझे इतना जरूर मालूम था कि इस बाग में अवाम के एक जलसे पर गोलियां बरसाई गई थी, जिसका नतीजा करीबन दो हजार मौट थी, मेरे दिल में उन लोगां का बहुत एहतराम था, जिनों ने अपनी मादर बतन और जजबा आजादी की खाते अपनी जाने खुर्बान कर दी, बस इस अहतराम के इलावा मेरे दिल में इस हाथसे के मुतालेक और कोई खाथ जलबा ना था, मगर आज इस मर्दे अजीब की गुफ्तगू ने मेरे सीने में एक हैजान सबर पाकर दिया, मैं मैसूस करने लगा कि गोलियां तर तर बरस रही हैं और बहुत से लोग वहिशत के माले इधर दर भागते हुए एक दूसर बगिर कर मर रहे हैं, मैं इस असार के तहर चिला मैं समझता हूँ, मैं सब कुछ समझता हूँ, मौत भयानक है, मैं अगर जल्म उससे कहीं खौफनाक और भयानक है, यह कहते हैं मुझे ऐसा मैसूस हुआ कि मैंने सब कुछ कह जा लगा है, और मेरा सीना बिल्कुर खाली रह गया है, मुझ पर एक मुर्देनी सी छग, गहर मैंने उस शक्स कोट के कॉलर को फकड़ लिया, और ठर्राई हुई आवाज में का, अब कौन है, अब कौन है, आहूं का भयोपारी, एक दीवाना शायर, आहूं का भयोपारी, दीवाना शायर, उसके अलवाज जेरे लब गुनगुनात विवे मैं कुवें के चबूतर पर बैट गया, उस वक्त मेरे दिमाग में उस दीवाने शायर का गीत बूंजरा थे, थोड़ी देर के बाद मैंने अपने चुका हुआ सरुत है, सामने सपीज़े के दो दरफ खैबतनात रक्षसों की तर्दा अंगडाईया ले रहे हैं, पास ही एक चंबेली और गुलाद की जाडियों में हवा आहें बिठेर रही थी, दीवाना शायर खामोश खड़ा सामने वाली दीवार की घृके पर निगाहें जमाई हुए थे, शाम के धुमलके में वो एक साया सा मालू बुला थे, कुछ देर खामोश रहने के बाद वो अपने खुश्क बालों में उम्लियो के निशानात की तरह खौफनाक, क्या कहा, मैं उन अलफास को अच्छी तरह सुनना सकता था, जो उसने मुई मुई में आदा किये थे, कुछ भी नहीं, ये कहते हुए मेरे पास आकर चबुग तरह बैट गया, मगर आप गुन-गुना रहे थे, इस पल उसने अपनी आखे एक अजीब अन्देज, अन्दार्म सुकेरी, और हातों को आपस में जोर से मलते वे कहा, सीने में कैद किये वे अलफाज बहार निकलने के लिए मुस्तरिब होते हैं, अपने आप से बोलना, उस अलूहिये से गुफटगू करना है, जो हमारे दिल की पिनाईयों में मस्तू होती है, फिर साथ ही गुफटगू का लुख बदलते हैं कहा, कि आपने उस खिरकी, आपने उस खिरकी को देखा है, उस खिरकी में, वो खिरकी जो सामने दीवायर की बुरे हाल इटों में सोई हुई मालूम वरी थी, मैंने कहा ये खिरकी, जिसका एक डंडा नीचे लटक है, हाँ, यहीं जिसका एक डंडा नीचे लटक रहा है, क्या तुम इस पर उस मासूम लड़की के खून के छीटे नहीं देख रहे हो, जिसको सिफ इसलिए हलाक कर दिया गया कि तरकश इस अबदाद को अपने तीरों के कुवत परवास का इम्तिहान लेना है, मेरे अजीज तुमारी उस बहन का खून जरूर रंग लाएगा, मेरे गीतों के जेरो बम में उस कंसिन रूफ की फरफडाट और उसकी दिल्दोस चीखे हैं, यह सुकूर के दामन को तार तार कर देंगे, एक हंगामा होगा सीना गीती, शक हो जाएगा, मेरी बेलगामा आवास बुलन से बुलन्तर होती जाएगी, फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, यह मुझे मालूम नहीं, आओ, देखो इस सीने में कितनी जबरदस्त आख सुलग रही है, यह कहते वे उसने मेरा हाथ पकड़ा और उसे कोट के अंदर ले जाकर अपनी सीने पर रच दे, उसको उसके हाथों की सीना भी बहुत गरम था, उसको उसकी आखों के डोरे बहुत अबरे वे थे, मैंने अपना हाथ अटा लिया, और कापी वे आवाज में कहा, आप अलील है, क्या मैं आपको घर चुड़ा हूँ, नहीं मेरे अजीज, मैं अलील नहीं हूँ, उसके जोर से अपने सर को हिलाए, यह इन्तकाम है जो मेरे अंदर गरम सांस ले रहा है, मैं इस दवीवी आख को अपने गीतों के दामन से हवा दे रहा हूँ कि यह शोलों में तब्दीर हो जाए, यह दुरुस्त है, मकर आपकी तब्दीर सच में खराब है, आपके हाथ बहुत गरम है, इस सर्दी में आपक आपकों में उबरे वे सुर्फ डोले साफ तोर पर जाहिर कर रहे थे, कि उसे काफी बुखार है, उसने मेरे कहने की कोई परबार रखी, और जिबों में हाथ ठूज कर मेरे तरफ बढ़ा, अब मुझे बड़े गौर से देखते वे कहा, यह कैसे मुमकिन हो सकता है कि लकड पर जाहिए, आप जैसे नाजुक मिजाज मेरी आहों के खरीदार नहीं हो सकता है, वगर वगर कुछ नहीं, वो दफ़तन जोश में चिलाने लगा, इनसानियत के बाजार में सिर्फ तुम लोग बाकी रहे गए हो, जो खोकले कहों और फीके तबस्मों के खरीदार हो, एक जमाने से तुम्हारे मजलूम भाईयों और बहनों की फलक शगाफ सीखे तुम्हारे कानों से तक्रा रही है, अगर तुम्हारी आवाज तुम्हारे कानों में जरा सी भी हलचल परिदा नहीं हुए, आओ अपनी रूहों को मेरी आहों की आँच दो, यह उन्हें हिसास बना है, उसकी गुफ्तगु बावानी जरूर थी, मगर लहजे में अजीब कस्म के दीवानगी थी, उसकी उमर यही कोई 20-25 बरस के करीब होगी, दाड़ी के बाल जो एक अर्शे से मूंडे जा गये से, कुछ तंदाज मोंके चेहरे पर उगे वे थे, कि मालूम होता था किसी ख लिचके वे माथा बाहर की तरह उभरा हुआ, नाक नुकिली, आखें बड़ी जिनसे वहशे तकती थी, सर पर खुश्ट और खाकालूद बालों का एक हुजूम, बड़े से भूरे कोट में वह वाकी शायर मालूम हो रहा था, एक दीवाना शायर, जैसा कि उसमें को जिस न आखेंगालाब का मिंबर, आप इनकलाबी मालूम होते हैं, इस पर खिल खिला कर हस पड़ा, आप ने बहुत बड़ा इनकिशाफ किया है, हाँ, मैं तो कोटों की चटों पर चटों पर चड़कर पकारता हूँ, ना, इनकलाबी हूँ, ने रोक ले जिससे बन पड़ता है, आप ने वाक ही बहुत बड़ा इनकिशाफ किया, यह कहकर हसते हूँ अचानक संजीदा हो गया, इसकूल के एक तालिब इलम की तरह, इसकूल के तालिब इलम की तरह, इनकलाब के हकी मानी से तुम भी नाश्ना हो, इनकलाबी वो है जो हर अना इंसाफी और हर गलती पर चि पीड़ नहीं, वो एक मजदूर इतनों मन्त जो अपने आहनी हतोड़े की एक जर्फ रही अर्जी जन्नत के दर्वादे वा कर सकता है, मेरे अजीज यह मन्तिक खाबों नजरियों का दमाना नहीं, इनकलाब एक ठोस हक्त है, यह यहाँ पर मौजूद है, इसकी लहरें दील कर रहा हूँ, मैंने महसूस किया कि मेरी रूह किसी घर मरे इस चीज़ को सजदा कर रही है, शाम की तारीकी बढ़ रही थी, नीम के दरख कपपा रहे थे, शायर मेरे सीने मेरे सीने मेरे जहां आबाद हो रहा था, अचानक मेरे दोसे किछ अलपाद रुखे और लोग तो फिर अपने फून को किसी तस्तरी में निकाल कर दक छोड़, कि हमें आजादी के खेंट के लिए इस तुर्ख खात की बहुत जरूरत होगी, आह, वो वक्त इसकदर खुझगवार होगा जब मेरी आहों की जर्दी तबस्ब कर रंख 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 त्यार कर लेगी, ये कहकर वो कुवे की मुडेर से उठा और मेरे हाथों का अपने हाथ में लेकर कहने लगा, इस दुनिया में ऐसे भी लोग मौजूद हैं, जो हाल से मुतमईन हैं, अगर तुम्हें अपनी रूह की बालीज़गी मन्जूर है तो ऐसे लोगों से हमेशा दूर रहने की कोश करने हैं, उनका एहसास पत्रा पत्रा गया है, मुस्तक्मिल के जांबक्ष मनाजर उनकी निगाहों से हमेशा उचल रहेंगे, अच्छा, अब मैं चलता हूँ, उसने बड़े प्यार से मेरा हाथ दबाया, अपेश्तर रिसके मैं उसे कुछ पूछ सकता, लंबे कदम उठात रात की रानी की दिलनमाज खुछ में घुली हुई मेरे कानों तक कुछ वो बाग के दूसरे कोशे में गा रहा था, जमीन सितावों की तरफ लचाई हुई नजरों के लिख रही हैं, उठो और इन लग्जीनों को उसके नंग या सीने पर जड़ दो, धाओ, खोदो, चीरो मारो, नई दुनिया के मेमारो, क्या तुम्हारे बाग्वों में कुवत नहीं है, मैं आहों का बेवपादी हुई, लगु की शायरी मेरा काम है, जीत खतम होने पर मैं बाग में कितनी देर तक बैठा रहा, यह मुझे याद दी, मेरी मा का कहना है कि मैं उस दो घर बहुत द दो एल से हैता